हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे जूल का प्रभाव। जूल का प्रभाव BSc ft year के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये 2019 में भी आया है, जैसा कि आप देख रहे हैं 2019 में आया है। तो समझाइए, वास्तविक गैसें जूल के नियम का पालन क्यों नहीं करती हैं? वास्तविक गैसें जूल के नियम का पालन क्यों नहीं करती हैं? ऊष्मा गतिकी रूप में जूल के व्यंजन स्थापित कीजिए, यानी कि जूल गुणांक का जो व्यंजक है उसको हमें स्थापित करना है, ठीक है, यानी डेरिवेशन देना है हमें coefficient of joule, coefficient of joules, ठीक है, या जूल्स कोफिशिएंट कह सकते हैं, ठीक। तो जूल का प्रसार होता क्या है? जूल का जो प्रभाव है वह है कि मुक्त रुद्धोष्म प्रसार में किसी गैस के ताप में परिवर्तन होने की घटना को जूल का प्रभाव कहते हैं। इट मीन्स अगर कोई हमारे पास, अ, प्रक्रम है, क्या है हमारे पास कोई प्रक्रम है जिसका हमें प्रसार करना है। जैसे हमारे पास एक गैस है, इसके अंदर गैस भरी हुई है, ठीक, और ये बर्तन है, इसके अंदर गैस भरी है, ये इस पर पिस्टन लगा है, ये क्या लगा है, एक पिस्टन लगा है हमारे पास, ठीक है। इस तरीके से ये पिस्टन को दबाने के लिए हैंडल है, इस तरीके से ये हैंडल है, इससे हम ऊपर से दबाव डालेंगे तो पिस्टन दब जाएगा। और इसमें ये गैस के अणु हैं बहुत सारे, ये क्या है, गैस के अणु हैं। तो जैसे ही हम इस पिस्टन पर बल लगा के इसको दबाएँगे तो अचानक से अगर दबाते हैं, अचानक से तेज़ी से हम इसको यहाँ से इतना नीचे ले जाएं, यहाँ से अचानक से ले आएँ यहाँ तक, तो इस प्रसार को हम कहेंगे रुद्धोष्म प्रसार। क्या कहेंगे, रुद्धोष्म प्रक-, प्रसार। इस प्रक्रम के दौरान ना अंदर की जो ऊष्मा होती है क्यू, वो ना तो इससे बाहर आ पाती और बाहर की कोई ऊष्मा ना इसमें अंदर जा पाती। तो ऐसे प्रसार को हम कहते हैं रुद्धोष्म प्रसार। तो इसमें, इस प्रसार में जो ताप होता है, ऊष्मा का आदान प्रदान तो नहीं हुआ, फिर भी प्रक्रम का ताप क्या हो जाता है, ताप बदल जाता है, ताप बदल जाता है। तो इसी प्रसार को मैं, मतलब इसी को जूल का प्रभाव कहते हैं। इस बात को क्या कहते हैं, जूल का प्रभाव। तो वास्तविक गैसों का जूल के नियम से विचलन, ये हमारी हेडिंग है कि, अ, पूछ लेता है कि वास्तविक गैसें जूल के नियम का पालन क्यों नहीं करती। तो इसलिए नहीं करती क्योंकि जूल के नियम के अनुसार आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा केवल यू, यू केवल ताप पर निर्भर करती है। किस पर निर्भर करती है, केवल ताप पर निर्भर करती है, दाब आयतन पर निर्भर नहीं करती। अर्थात यू का जो फलन होगा वो केवल और केवल किसमें होगा, किस पर निर्भर होगा, टी पे, परम ताप पे निर्भर होगा। इसीलिए del U upon del P बराबर, अ, परम ताप पर, ताप पर कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। एवं del U upon del V T पर भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो होगा। ये आदर्श गैस के लिए है, ठीक, यानी कि del U upon del P नियत ताप पर ज़ीरो है और del U upon del V नियत ताप पर ज़ीरो है। ये क्या रहते हैं? ज़ीरो रहते हैं। तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि आदर्श गैस के अणुओं के मध्य कोई आकर्षण बल नहीं लगता। इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि कोई बल नहीं लगता, लेकिन वास्तविक गैसों के अणुओं के मध्य आकर्षण बल विद्यमान होता है, ये बिल्कुल तय है। अतः वास्तविक गैसों का मुक्त प्रसार होने दिया जाए, मुक्त प्रसार होने दिया जाए तो उसकी आंतरिक ऊर्जा तो नियत रहेगी, ये बात तो सही, आंतरिक ऊर्जा नियत रहेगी, लेकिन उसकी स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी और उसकी गतिज ऊर्जा में उतनी ही कमी हो जाएगी। तो वास्तविक गैसों में क्या होगा कि उसकी स्थितिज ऊर्जा तो बढ़ जाएगी और गतिज ऊर्जा में क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, ठीक, जबकि आंतरिक ऊर्जा जो होती है उसकी वो नियत रहेगी। अतः वास्तविक गैसों के लिए मुक्त प्रसार में गैस का ताप घट जाएगा, गैस का ताप क्या होगा, घट जाएगा। अतः किसी वास्तविक गैस की आंतरिक ऊर्जा यू केवल केवल ताप पर निर्भर नहीं करती। वास्तविक गैस की आंतरिक ऊर्जा केवल ताप पर निर्भर नहीं करती, बल्कि दाब और आयतन, दाब P और आयतन V पर भी निर्भर करती है। अर्थात वास्तविक गैसों के लिए जो U है आंतरिक ऊर्जा का फलन है, वो फलन P comma V comma T तीनों पर निर्भर करता है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि वास्तविक गैसें अंतराणुक आकर्षण बलों की उपस्थिति के कारण जूल के नियम का पालन नहीं करती हैं। तो इसका रीज़न क्यों है? जूल के नियम का पालन इसलिए नहीं कर पाती क्योंकि उनके अणुओं के मध्य अंतराणुक बल लगता है। क्या होता है? बल लगता है अंतराणुक, इस वजह से ये फॉलो नहीं करती हैं जूल के नियम को। अब हमें ड्राइव करना है जूल कांस्टेंट की वैल्यू, जूल कांस्टेंट, ठीक। तो जूल गुणांक के बारे में समझते हैं। यदि मुक्त प्रसार में गैस के ताप में परिवर्तन dt है और आयतन में परिवर्तन dV है, तब जूल गुणांक ईटा बराबर हो जाएगा dt upon dV नियत आंतरिक ऊर्जा पर, ठीक है। तो ये होता है जूल गुणांक जो होता है हमारा वो ईटा बराबर dt upon dV और नियत आंतरिक ऊर्जा पर होता है, ठीक। हम जानते हैं वैन डर वाल इक्वेशन के अनुसार अगर हम दाब, दाब जो होता है वैन डर वाल इक्वेशन में ए अपॉन वी स्क्वायर दाब अधिक होता है। जब ए अपॉन वी स्क्वायर दाब लगाएँगे अधिक तो उसके आयतन में कुछ ना कुछ कमी हो जाती है।
अर्थात जूल के प्रसार में किया गया आंतरिक कार्य। तो अब हमें कार्य करना पड़ेगा, जितना दाब लगाया उससे कार्य हो जाएगा क्या, पी इंटू डेल्टा वी। मैं तुम्हें बता दूं कि हमने फर्स्ट ईयर में पढ़ा है, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है डब्लू का फॉर्मूला, जब हमने ऊष्मा गतिकी चैप्टर पढ़ा था तो पी इंटू डेल्टा वी, यहाँ पर पी होता है गैस का दाब और डेल्टा वी होता है आयतन की एक स्थान से मतलब एक पर एक जगह से दूसरी जगह तक गैस को जाने में आयतन में परिवर्तन, वी वन और ये वी टू, तो V two minus V one होता है हमारा डेल्टा वी. समझ गए कि नहीं? दाब लगाने पर आयतन में कमी या वृद्धि कुछ भी होगा, परिवर्तन होगा, तो आयतन और दाब का गुणनफल किसके बराबर होता है, डब्लू यानी कार्य के बराबर होता है। और ये डेरिवेशन हम कर चुके हैं इलेवेंथ क्लास में, यानी फर्स्ट ईयर क्लास में कर चुके हैं। ठीक है बच्चों, तो आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर डी डब्ल्यू बराबर डब्ल्यू डैश बराबर हो जाएगा P dash into D V. D V यहाँ पर सूक्ष्म आयतन है, सूक्ष्म आयतन में वृद्धि है या परिवर्तन है, कुछ भी कह सकते हैं। तो पी डैश की वैल्यू हमारे पास ए अपॉन वी स्क्वायर, तो हो जाएगा यहाँ से ए अपॉन वी स्क्वायर और डी वी. ठीक, हम अतः मुक्त प्रसार में अणुओं की स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होगी। ऊर्जा में वृद्धि होगी तो कितने की होगी, जितना हमने कार्य किया उतनी ही वृद्धि होगी, क्योंकि कार्य बराबर क्या होता है, ऊर्जा होती है, कार्य बराबर ऊर्जा, इसीलिए स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होगी D D W dash is equals to A upon V square D V. अतः जितनी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होगी अतः उतनी ही आंतरिक गतिज ऊर्जा में कमी हो जाएगी, क्योंकि गतिज ऊर्जा में वृद्धि होती है तो स्थितिज ऊर्जा में कमी हो जाएगी। ठीक है, तो अतः गतिज ऊर्जा में कमी होगी minus A upon V square D V की। समझ में आ रहा है, minus A sorry A upon V square D V की। ठीक, यदि नियत आयतन पर मोलर ऊष्मा सी वी हो तो मुक्त प्रसार में एक मोल की आंतरिक गतिज ऊर्जा में कमी। अगर हमारे पास मोलर ऊष्मा सीवी है तो एक मोल की आंतरिक गतिज ऊर्जा में जो कमी होगी या आंतरिक ऊर्जा जो होगी वो होती है सी वी डी टी। कितनी होती है, सी वी डी टी। तो गतिज ऊर्जा में कमी सी वी डी टी बराबर यहाँ पर है गतिज ऊर्जा में कमी minus A upon V square D V. तो इन दोनों को हमने बराबर कर दिया, इन दोनों को बराबर कर दिया। ठीक, तो बराबर करने पर यहाँ से आ जाएगा D T upon D V. हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध ये करना है, यानी D T upon D V और नियत आंतरिक ऊर्जा पर। तो D T upon D V बचा हमारे पास माइनस का one upon C V A upon V square. अब हम जानते हैं कि सी वी, सी वी का मतलब क्या है, नियत आयतन पर, स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा। अगर स्थिर आयतन पर विशिष्ट ऊष्मा है अतः हमारी आंतरिक ऊर्जा क्या हो जाएगी, नियत हो जाएगी। अतः ईटा बराबर D T upon D V नियत, नियत आंतरिक ऊर्जा पर माइनस के one upon C V Into A upon V square. ये हमारी वैल्यू हो गई किसकी, जूल गुणांक की वैल्यू हो गई, ठीक। और आपको बता दूँ, अगर आपकी समझ में आ रहा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आ रहा है तो एक बार दोबारा से देखें इस वीडियो को, ठीक है। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं, भले ही बेकार लगा हो, ठीक। चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और कोई परेशानी है, समझ में नहीं आ रहा हो, कोई भी दिक्कत हो एक्स वाई जेड, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। All the best for your career.